नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी के लिए लेकर मैं आ चुका हूँ हिंदी विषय का आपका पेपर Ruk Jana Nahi परीक्षा दिसंबर 2023। ये आप सभी mp वाले स्टूडेंट्स ध्यान रखना, इस बार आपको पास जरूर होना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कक्षा 10वीं हिंदी विषय का और आपका 75 मार्क्स का पूरा पेपर होने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आप सभी जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको सारी अपडेट मिलती रहे। देखिए यहाँ पर आ चुका है आपका पहला प्रश्न, सही विकल्प चुनकर लिखिए में राजनीति किसने सीख ली। तो यहाँ पर आपको उत्तर बताना है, जो राजनीति सीखी है वो भगवान कृष्ण ने सीखी थी, तो आपका ये उत्तर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न देखिए, हास्य रस का स्थायी भाव क्या है। तो हास्य रस का स्थायी भाव होता है हास, ठीक है, हास्य रस का स्थायी भाव। अगला देखिए, समास के प्रकार होते हैं। समास के कितने प्रकार होते हैं? तो यहाँ पर आपको समास के प्रकार में उत्तर बता देना है, छः प्रकार या होते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भोलानाथ के ललाट पर कौन सा तिलक सुशोभित है? तो यहाँ पर भभूत का तिलक सुशोभित होता था, ठीक। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, संचारी भाव की संख्या है। तो संचारी भावों की संख्या 33 मानी गई है। गोपियां किसे बड़भागी कह रही हैं? तो यहाँ पर आपको बताना है उद्धव को गोपियां बड़भागी कह रही है, ठीक है। अब इसके बाद में आप देखिए सही जोड़ी बनाइए, सही जोड़ी बनाइए। स्त्री शिक्षा, तो स्त्री शिक्षा से देश का गौरव बढ़ेगा। एक अंक की रचना, तो ये एकांकी। रामचरितमानस, तो इसको महाकाव्य से आप मिलाएंगे। एक कहानी ये भी, इसको आप मन्नू भंडारी से मिलाएंगे। माता का अंचल, तो ये शिव पूजन सहाय और जयशंकर प्रसाद छायावाद के कवि। ये आपकी सही जोड़ी हो जाती है पूर्ण, ठीक है। पूरी ये जो सही जोड़ी आप लोगों को बताई गई है, सारी की सारी सही जोड़ी आप लोगों के लिए बेस्ट है, ठीक। इसके बाद में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए वाले प्रश्न आ चुके हैं। सूरदास रस के कवि थे, तो वात्सल्य रस के सूरदास जी कवि थे, तो यहाँ पर आप वात्सल्य बताएंगे, ठीक है। आप अगला प्रश्न देखिएगा, यहाँ पर आपका नाटक में अंक होते हैं, तो जो नाटक होता है प्यारे मित्रों, इसमें अनेक अंक होते हैं, अनेक अंक होते हैं। इसके बाद में भोलानाथ का वास्तविक नाम था, तो भोलानाथ का वास्तविक नाम तारकेश्वरनाथ था।
काव्य के मुख्यतः भेद होते हैं, तो काव्य के मुख्यतः दो भेद होते हैं, ठीक है। और इसके बाद देखिएगा मात्रिक छंद में गणना होती है, तो मात्रिक छंद में मात्राओं की गणना होती है। किसकी गणना होती है? मात्राओं की गणना होती है। और महाकाव्य में जीवन का चित्रण होता है तो समग्र चित्रण होता है। और रस को, रस को की आत्मा कहा जाता है, तो काव्य की आत्मा कहा जाता है, ठीक है। अब आप देखिएगा सत्य असत्य लिखिए, सत्य असत्य लिखिए। उससे पहले आपको मैं एक बात बता देता हूँ कि हमारा Mains Education जो ऐप है, इस ऐप को भी आप डाउनलोड कर लीजिए, आपकी सभी एग्ज़ाम्स के लिए बेस्ट है और सारे सब्जेक्ट मटेरियल वहाँ पर उपलब्ध करा दिए हैं। आइए देखते हैं आपके सही और गलत लिखे वाले प्रश्नों के उत्तर। बाल गोविंद भगत गृहस्थ नहीं थे, तो ये आपका हो जाएगा असत्य। समास के तीन भेद होते हैं, ये भी आपका असत्य हो जाएगा। बैजू की मुलाकात मुसन तिवारी नामक व्यक्ति से हुई थी, ये आपका सत्य हो जाएगा, सही है ये। शिव धनुष राम ने तोड़ा था, ये भी आपका सही होगा। और महारानी के सूट की कीमत भारतीय मुद्रा में पाँच हज़ार थी, ये भी आपका सही होगा। अस्थायी मनोविकार स्थायी भाव कहलाते हैं, तो इसमें आपको असत्य बताना है। और अब देखिएगा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए। संधि कितने प्रकार की होती है? तो तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। इसके बाद में आपका अगला प्रश्न है, वात्सल्य रस का स्थायी भाव बताइए। तो वत्सल आप इसमें लिखेंगे, वात्सल्य रस का स्थायी भाव वत्सल है, ठीक। और इसके बाद में मानव संस्कृति किस प्रकार की है, तो यहाँ पर आप लोगों को लिखना है प्रगतिशील, प्रगतिशील आप इसमें लिखेंगे उत्तर में। इसके बाद में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा कहाँ पर लगी थी, तो उत्तर में आपको बताना है कस्बे के चौराहे पर, कस्बे के चौराहे पर लगी थी। और अगला प्रश्न है नई दिल्ली में क्या नहीं था, तो नई दिल्ली में नाक नहीं थी, ठीक है। चांदनी रात के बाद क्या आता है, तो आपको बताना है काली रात आती है। सीता स्वयंवर में लक्ष्मण किसके साथ गए थे, तो यहाँ पर आपको लिखना है विश्वामित्र और भगवान राम के साथ, ठीक है। बाकी आप लोगों के ये प्रश्न है।